नमस्कार दोस्वों आपशिबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों केशे हैं आपशिबी उमेद करते हैं कि भगवान भुलिनात के श्रबाशी आपशिबी बहुत यच्छे होंगे दोस्वों आप शिबी को बिदा दें कि कल शी आप शिबी का नशीब का दुआर खुलने वाले हैं जिया दोस्वों कल शी आप शिबी का भागी बिल्कुल ही चमक जाएगा दोस्वों आप शिबी की जुनकाल में कल शी जो बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है जो बड़ी लाब मिलने वाले हैं जो बड़ी आपके उजनाई शुफल होने वाले हैं दोस्वों सुनकर और देखकर आपके आँखों पर एकिनी होंगे जिया दोस्वों हम आप शुवी को बता दें कि दोस्वों अब वक्त आ गया है जब आपके करमों का अफल आपको मिलने वाले हैं जिया दोस्वों दोस्वों बहुत दिन होगे जब आप अपने जुनकाल में दुख को जिलते आ रहे हैं जब आप अपने जुनकाल में कभी सुख को नहीं देखे हैं दोस्तों बहुत दिन एशे आपके जुनकाल में गुजरे हैं जहां पर दोस्तों आपने आशों को भी भाया है और दोस्तों फिर भी किशी को नहीं बताया है दोस्तों बहुत दिन आपने अपने जुनकाल में एशे गुजरे हैं जहां पर दोस्तों आपको कई शारी अपमान भी चिलने पड़े हैं दोस्तों बहुत इदिन एशिय आपने अपने जुनकाल में सहे हैं जब दोस्तों आपके अपने ही लोग आपके दुश्मन बनते गए हैं दोस्तों आपने बहुत एशिय दिन देखे हैं जहां पर आपको कई परकार की मुश्यपतों का श्यामना करना पड़ा है लेकिन दोस्टों हम आप शिबी को बता दी कि अब आपके वे दिन खत्म होने वाले हैं दोस्टों कल से आप शिबी का नशिब का द्वार खुलने वाले हैं जिह दोस्टों यह जिद बताते हुए हमें अत्यंत प्रश्मता हो रही है कि दोस्टों अब आपके बॉच्षियों की बॉच्छार आने वाली है इश्वर का शिरवाद आपशिवी के जिनकाल में आखिर आही गया जिए दोस्थों इश्वी दोस्थों वह कहते कल्से होने वाले हैं जे दोसों अब आपके जुनकाल में जो भी लोग आप शिबी को परिशान दिखना चाहते थी जो लोग आपको हमेशा नुक्षान करना चाहते थी दोसों उन शिबी के आँखों में यश्मी दुख के आशो होंगे जे दोसों और हम आप शिबी को बिदा आपशिबी के जुनकाल की हर वो चीज़ आपको मिलने वाली है, जिन के लिए आप पिछले कईश्मे से तडब रहे थे, दोस्तों यह कहें तो दोस्तों आपशिबी का अब औहों हज़ जिंदगी बनने वाली है, जिन में आपको शिर्वाद अब आप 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 शिर्वाद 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 दोसों हम आप शिब को बतादें कि यश्य में आप शिबी के कुंडली में बहुती बड़े अच्छे परिवर्तन होने वाले हैं बहुती शिब गरहों का निर्मान होने वाले हैं दोस्तों साक्षात के दार योग भगवान भूलिनात से शंबन रखता है जिए दोस्तों और शाक्षात आप शिवी के जुनकाल में अब भगवान भूलिनात बहुती बड़ी चमतकार करने वाले हैं जिन से दोस्तों आप शिवी का जीवन बदल जाएगा जिहां दोस्तों कल आप शीबी को अपने जून काल में कौन-कौन्षी बड़ी खुशě вый देखने को मिलेंगी कौन-कौन शी सब्टाइए आप शीबी को मिलने वाले हें कौन-कौन проект कारat आप शीबी के बनने वाले हैं और दोस्वों कौन-कौन शे महत्पुन बातों का आपको अपने ध्यान में रखना अब बहुत ज़्यादा वश्यों होंगे जिए दोसों शभी बाते हैं आज के इस वीडियो में हम बताने वादे हैं तो दोसों आप जाने अन जाने अपने किश्मत को भी खोदेंगी और दोसों बहुत ज़्यादा आप अपना जिवन काल में पस्ताने वाले हैं जे दोसों, इशली दोसों, हर एक बात आपके लिए बहुत जरूरी है, बहुत यच्छा मुका है, बहुत यच्छा श्रमे है, और दोसों गरहों का ये निर्बान, शबी के जुनकाल में नहीं होते हैं, दोसों उनहीं के जुनकाल में एशी गरहों के पस्तिती बनती है, जो इश्वर पर भरोशा करते हैं जो लोग हमेशा अपनों के प्रती कभी भी गलप नहीं सोजते हैं जो लोग हमेशा अपनों के लिए जान निशावर कर देते हैं जे दोसों और शीव प्रकार की शभी आपके भी जो उनकालकी है, जे दोसों आप शभी का शदवाव, शभी लोगों से बिल्कुल ही अलग है, जहां शभी लोग अपने पेट भरने के लिए किशी और की खाने तक चिन लेते हैं, लेकिन दोसों वही आपका शभाव उनसे वि पूरता है और दोस्तों हमेशा इश्वर की नजरों में आप शरुप्री रहते हैं अजिये दोस्तों और इसलिए आपके जुनकाल में इतने बड़े मोगई आ गये हैं तो दोस्तों इसलिए आप विडियो को अंत तक बिल्कुल ही ध्यांशी दिखिएगा उशे पहले दोस्त दोस्तों आप शरुप्रतम जो भी वगवान श्रीव के शच्चे पिरभक्ति हैं चैनल पर नए हैं चैनल को शर्ट क्याइब कर लें और दोस्तों अपने प्यारे हंथों से वीडियो को एक प्याराश लाइक जरूर ही किजिएगा और कमेंड वक्ष में शच्चे मन वर्षेंगे जियां दोस्तों तो आई दोस्तों आप शरुपी को बताते हैं दोस्तों आप शरुपी को बताते हैं कि कल शरुपी के जुनकाल में खुश्यों की नए उड़ान आने वाली है जियां दोस्तों आप शरुपी के जुनकाल की एक नए इस्तिती शुरू होने वा आपको कलशे शबसे बड़ी खुशकाबरी मिलने वाली है। कारवार में कलशे आप शुपी की बहुत बड़ी तेजी आने वाली है। आप शुपी को बशादे कि जो लोग नए कारवार की शुरुआत करना चाह रहे थे। तो दोस्तों आपके लिए बहुत अच्छा श्रमे आ गया है, दोस्तों आपके लिए इतना अच्छा श्रमे हैं कि आप जिस भी कारे के शुरुआत करने वाले हैं, दोस्तों वह कारे आपका दिन दूगनी रात चोगनी तरकी करने वाले हैं, जिया दोस्तों, कि दोस्तों हम आप शिवि को बिदा दें कि कल शे आपको अपने किश्मत का, अपने भागी का पूरा पूरा शयोग मिलने वाले हैं। यश्मे गरहों की सती आपके ही पक्ष में होने वाली हैं। जिया दोसों कल से आप जो भी कारियों में अपना हाथ को लगाएंगें। दोसों वह कारे आपका शफल हो जाएगा, जिया दोसों उनमें कोई भी अर्चने नहीं आने वाली है, तो दोसों शाक्षाक देवों की दिव महादेव आपके शाथ है, जिया दोसों कल से आप शिवी के जुनकाल में नई दौर की शुरुआत होने वाली है, बहुत लोग आप शिवी का बहुत ही शुन्दर होने वाले हैं, शाक्षात भगवान भुरिनात का एशा अशिरवाद आप शिवी के जुनकाल में आये हैं, कि दोसों आप शिवी के दुश्मन के भी होश उड़ जाएंगे, आप शिवी के तरकी, आप शिवी की काम्याबी को देखकर, वो अपने मन में यह पास जरूर ही सोचेंगी, कि इनकी किशुमन आखिर शिवी के से चमक शकती है, क्या इनको कोई जादोई छड़ी मिल गई है, जिया दोसों, वो बहुत शिवी सोचेंगे और बहुत लोग कहेंगे कि वहा नशिव हो तो शिवी जिया दोसों, लेकिन द अपने जुनकाल में आर्थिक शमश्याओं से बहुत यदा परिशान थे, जिनके जुनकाल में पेशों की बहुती शमश्याएं चल रहे थी, जो लोग पेशों के लेकर पिछले कईश में से परिशान थे, जो लोग पिछले कईश में से पेशों के लिए बहुत शारी कारे नहीं कर पा रहे थे तो दोस्तों हम आप शुब को बता दें कि कल शे आप शबी के जुनकाल में जो भी पेशों से युड़िश मईशाएं हैं वे शबीश मईशाएं जड़शे ही खत्म होने वाली है भगवान भूले नात के शुमश्रवाज से जो आपके कुंडले में केदार नाम का योग कर निर्वान हुआ है दोस्तों यकीन मानिए ये आपके जुनकाल में इतनी बड़े चमतकार करने वाले हैं एशी आपके किशमत बदलने वाले हैं ये दोस्तों खुद आप अपनी आँखों पर यकिन नहीं करेंगे जिहां दोस्तों लेकिन दोस्तों हम आप शुद को बदा दें कि घर और परिवार का माहौल ये शुमी बहुत अच्छा रहने वाले हैं जिहां दोस्तों और ये शुमी आपको अपने जुनकाल में कुछ महत्पुन बातों का ध्यान रखना बहुत यह जादा आवश्चा होंगी जे दोस्वन शर्पर दोस्वन आपको कौन शर्पर महत्मून बात का ध्यान रखना है दोस्वन शर्पशपले आप शबी को बता दें कि कल से आप शबी के जुनकाल में यह वाश शाई है कि शबलताई मिलेंगी काम्यावी मिलेंगी और बहुत शारी खुषःबुरियां आप शिफी के जिनकाल में आने वाली है तो दोसनों यह बहुताई में आप शिफी के जो दश्मन है वो भी परबल होने वाले हैं कि दोस्तों वो देख कर ही जलते रह जाएंगे जिया दोस्तों और आपके उपर घात करने का भी प्रयाश करेंगी तो दोस्तों युशी में आपको क्या करना है कि अपने जुनकाल में शत्रक और शमलकर कारी करना है जिया दोस्तों जब आप किशी कारी की शुरुआत कर रहे हैं तो दोसों हमेशा आपको अपने वानिशन पर करने के बाद ही जो युजनाएं आप बना रहे हैं दोसों उन्हें युजनाओ को ND किष़्ी और को जनकाई दीजीएगा शादिसा सिद्ग हम आप शिब को ब्रदा दें किUL कि जहां पर भी जाईएगा दोसों अपने शत्रूशी आपको बश्यावधा नेना है किशी पर भी आँख मुंद कर आपको भरशा नहीं करना है जिया दोसों अगर इशी गलती आपने किये भी हैं तो दोसों आपको बहुती बड़ी मुश्कुलों का शामना भी करना पड़ा होगा लेकिन दोसों कल शीआप इन गलतियों को भूल कर भी मत किआजेगा जय दोसवों शादिशा दोसवों हम आप शीवी को बिदा दे कि कल शीवी आप शीवी को अपने जुनकाल में कुछ महत्पुन बातों का भी ध्यान रखना होगा जैसे कि दोस्तों आपको अपनी जुनकाल में जो भी आप रुपे पेशे धन को उर्चित करने वाले हैं जो भी आपको कहीं पर खुशकवरी मिलने वाली है जो भी शफलता है आपको कल से मिलने वाली है दोस्तों उनमें से कुछ परशंट आप गरीबों में दान धर्में जरूर ही दीजिएगा दोस्तों इशा करने शे इश्यवर महादेव शदेवी आपशे परशन रहेंगी दोस्तों जो भी शेंकर जो भी बदाएं आने वाले शुम्मे में आपको मिलेंगी दोसुझों श्वैंग महादेब उनने हर लेंगे और दोसुझों हमेशा आपके जुनकाल में खिशया है खिशया है रहने वाली है जे दोस्वं, इन बातों का आपको खास ध्यान कल से रकने होंगे शादिर साथ दोस्वं, हम आप शबी को बदा दें कि कल शे आप शबी के जुनकाल में जो भी प्रेम शमन्द की शमयशाई थी वे शमयशाई भी शमातो हने वाली है जे दोसों आप शिवी को बता दें कि आपके घर के महौल में इतनी अच्छी स्थिती बनने वाली है कि घर के शबी लोग आप शिवी का स्पोर्ट करने वाले हैं बारी वारिक जिवन बहुत ही अच्छा रहने वाले हैं जे दोसों शादिशा दोसों हम आप शिव को बता दें कि जो भी आपस में मनमुठाव थे वो मनमुठाव खत्म होने का शमय है और दोसों बहुत शमय से जो आपके शमयशियां चल रही थी जो श्वास्त को लेकर शमयशियां चल रही थी दोसों उनमें भी अब शुधार होन शुरू हो जाएगा शाक्षात महादीब का शिर्वाद आप शिवी की जुनकाल में आये हैं दोसों आपको बहुत अच्छे शुधार अब देखने को मिलेंगी प्रेंदु दोसों हम आप शिवी को उदा दें कि आपको अपने खान पान पर ध्यान रखना बेहद यावश्यक अपने शुवास्त के प्रतियाप शजग रहिएगा दोसों अपने जुवनकाल में आप वयाम और मेडिटेशन पर भी आपको ध्यान देना है इस बात का आप खास ध्यान रखें इश्गुप्रांदी दोस्तों हम आप शिवी को बिदा दें कि कल्से जो केदार नाम का शु बहुती बड़ा शमान मिलेगा दोस्तों आपके कारियों की तारिफ कल्से होने वाली है शमाज में आपकी एक अलग ही चवी बनने वाली है जिया दोस्तों जो भी लोग पिछले कईश में से बहुती दुखी जिवन जी रही थे उन शबी के जुनकाल में कल्सी बहुती शे को देखते हुए उन्हें शेय कर चलना होगा दोस्वों हर बातों को किशी और को आप नहीं बताएंगे इस आपको करना होगा जी दोस्वों इसके उप्रांदी दोस्वों कल से आप शिवी का शौभाव बहुत यह अच्छा होने वाले हैं जी दोस्वों जो भी आपके जुनकाल में बहुत यह अच्छा परिवर्थन आने वाले हैं जी दोस्वों शादेशा दोस्वों हम आप शुक बदा दे कि कल से आप अपने बुद्धी और विवेक्ट से अपने जुनकाल में शभी कारियों में शुभलताओं को पराप्त करेंगे जो भी चोटी मोटी ब इस जुनकाल में आप शुक शुदाओं की ओर आके बढ़ेंगे लेकिन दोस्वों हम आप शुभी को विदा दे की शमे के शारफ आप शुबी को अपना भी श्वास्त का ध्यान रखना है और दोस्वों आपको क्या करना है कि दोस्वों जब भी एशेय योग किशिवी तक की जुनकाल में बनते हैं, तो दोस्तों वह इंशान कोई आम इंशान नहीं होता है, जिया दोस्तों वह इंशान का किश्मत बहुती परवल होता है, उनका कर्म बहुती परवल होता है, दोस्तों उन्हीं के जुनकाल में युगों का निर्बान होता है, तो दोस्तों इशा को अप शब्द बिल्कुल ही ना बोलें। जिया कि शिय के भी परति दोसुं आप अप siitä भी परति दोसों आप अपने अंदर भुरा ख्याल बिल्कुल ही ना लाए। दोस्तों इश्वर इंशे बिल्कुल ही परशन नहीं होते हैं इसलिए दोस्तों आपको हमेशा श्वी की परती शकार्तमक बिचार लाने हैं जिया दोस्तों जो भी आपके बुरे सोचते हैं दोस्तों उनका विनास निसीत है जिया दोस्तों इस बात को आपको याद रखना है क्योंकि दोस्टों, आप शिवी को बता दें कि करम फलधाता बेठे हैं आपके रक्षा करने के लिए और जो आपके शाध बुरा कर रहे है, उनको दंड़े देने के लिए बेठे हैं, इसलVN आपको वश अपने जुनकाल में अच्छे करम करते रहना चाहिए, शातीसा दोस् वो शाक्षात लोग दर्शन पाते थे, लेकिन दोस्तों यहाँ पर लोग शाक्षात धर्शन नहीं पाते हैं, कि दोस्तों ये कल्यूग आ गया है, लेकिन दोस्तों अभी भी प्राचिनकाल के एशे उपाय हैं, जो व्यक्ति के लिए सबसे ज़्यदा कारेकर्शित होते हैं, श्राक्षात उन्हें इश्वर का आभाज कराते हैं इसलिए दोस्तों बहुत शारेशे उबाय हैं जोने लोग अगर करते हैं शच्चे दिल, सच्चे शर्धाशे करते हैं तो उनके जुनकाल में बहुती लाब मिलते हैं दोसों जब गरूं की इस्तिती शही हो और शही शमय पर शही उपाय को व्यक्ति कर देता है तो दोसों उनका लाब शोगने में बढ़ते हैं यानि कि शोने पेशुहगा वाला इस्तिती उनके जुनकाल में आते हैं। दोसुं, इसलिए दोसुं, कल से आपको अपने जुनकाल में कौन से उपाय को करना चाहिए, दोसुं, उन बातों का ध्यान रखें, दोसुं, हम आप शुब को बता दे कि आपके कुंडली में गरों की इस्तिति यश्मी बहुत यच्छे बन चुके हैं, लेकिन दोसुं, आप को अपने जुनकाल में कौन से उपाय को करना चाहिए, ता कि दोसुं, आने वाले श्मम में, आपको कभी भी इनका अशुब परभाव ना मिले, जिन दोसुं, इसके लिए आपको क्या करना है, तो दोसुं, आपको यच्मन ऋपाय को रखना है, जिन दोसुं, अर उषमन मोरपांग को गंगाजिल से अविंतरित करके अपने पूजा अस्तान में रख दें। दोसों इशा करनेशी आपशिवी की जुनकाल में धन विरिद्धी और शुक विरिद्धी होंगी। जो भी दोसों गरहों की अशुप परभाव हैं। जो अशुप गरह हैं। उनका परभ कुछ को प्रिशान करते हैं। तो दोसों आपको एक महत पूरु पाय करना है। जो सबके पहले दुस्तों आपको पूरा भलबा आपको शुटना दोस्तों बश आपको क्या करना है कि उसके पेर के मिट्टी आपको उठा लेना है और दोस्तों चूले में जलती आग में उन्हें डाल देना है और दोस्तों बश आपको इतना करना है और दोस्तों इतना करतने के बाद आपको क्या करना है कि महाबली हर्मान जी के जो हर्मान चलिशा है बश उनका आपको एक बार पाट करना है दोस्तों इतना करते ही आप शिविक के जो भी दुश्मन है दोस्तों वे बिलकुल ही पराजे होंगे आपके कार्णियों में बधाये डालने के उप्रयाश करेंगे वे बिलकुल ही अशिफल होंगे और शाक्षा संकट मोच हनुमान जी आप शबी की रख्चा करेंगे जिए दोस्तों ये बहुत ही महत्पून उपाय है जो कि दोस्तों कल से आपको अपने जुनकाल में याद रखना ही चाहिए कि दोस्तों शबी के जुनकाल में कोई ना कोई शत्रू है जिया दोस्तों इश्कल युग में शबी व काडि बंगले पेशे की आफिशे की आफिशिक्ता होती है। लेकिन दोस्तों शरल उपाय करने खिवी वक्ती कि जुड़ साहें। और जब भी व्यक्ति को एशा पेशूं की प्राप्ति नहीं होती है, जो दूस explo में नश्य करते हैं, उन्हें बहुत शारी लोग एशे हैं, जिनने छोटे चोट्य उपाय करने से भी उन्षय की प्राप्ति होती है. उनकी बिगडे काम भी बन जाती हैं और उन्षी उनको पेशों की प्राप्ती होती है तो दोसों कल से आपको अपने उनकाल में कौनशे महत्पुन बाय को करना चाहिए दोसों सुबा उड़ते ही बच्चों को रोने ना दे जेंदोसों पत्नी पती आपश में लड़ाई ना करें जेंदोसों शुबा आठ बजी शे पहले नहा लें जाडू पुछा छुपा की रखें पहली रोटी गाय वह भक्षों के लिए बनाएं रात को आकरी रोटी कुट्टे के नाम ही निकालें रशोई हुआ कमरी में जूठा बरतन ना रखें तवा भी धोकर चुले पर रखें एक लोटा पानी रशोई घर में भर कर रखें शुबा उड़ते ही खुशुबुदार अगवरती जलाएं और जोर से भगवान का नाम लें जिस्टे शारे शुनले जिन दोसों पाठ करते शमय ही खाना बनाएं और मा के आर्थी उतारें दोस्टों ऐशा अगर आप उपने जुनकाल में कर लेंगे तो दोस्टों हम आप शुबु को बदा दें कि कल से आप शुब के जुनकाल में कोई भी बिगन बदाय नहीं आएंगी और जगरहों का शुब परभाव है वो भी दोस्तों कम होगा जुनकाल में आपको शुक शांदी शमिर्दी और घर में बरकत भी होगी दोस्तों इन उपायों को आपको अपने जुनकाल में करना है और दोस् करना है जिया दोस्तों फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक लिए आप शिवी का धन्यवाद आप शिवी का दिन शुग हो मंगल मैं हो